हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे फ्रेज रिप्लेसमेंट के कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। और ये क्वेश्चन SBI PO प्री में 30/4/2017 यानी 30 अप्रैल 2017 को पूछे गए थे। तो ये रियल क्वेश्चंस हैं और इन क्वेश्चंस की मदद से आपको आइडिया लगेगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस इस समय बैंकिंग और इंश्योरेंस एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। तो ये क्वेश्चन bank PO के लिए, SBI clerk मेंस के लिए और सभी इंश्योरेंस एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। These are the phrase replacement questions. और जैसा कि आप यहाँ देखते हैं, one sentence is there, okay, and one particular part is written in bold as you can see here. तो आपको करना क्या है, you have to replace this bold part with the correct version of this bold part, okay. आपका जो बोल्ड पार्ट है वो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट हो सकता है। यदि ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है तो आपको उसको रिप्लेस करना है नए पार्ट से, नए पार्ट से मतलब करेक्ट पार्ट से। और यदि आपको लगता है कि ग्रामेटिकली पहले से ही सही है तो आपका जो आंसर होगा इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर वन का, वो होगा नो करेक्शन रिक्वायर्ड। अब देखिए, इस तरह के क्वेश्चंस में ट्रिक क्या है। बेसिकली ट्रिक ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि कहाँ पर कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच आएगा। जैसे इस सेंटेंस को आप पढ़ें, the presence of new players in the basketball team is to additionally attract for the audience. अब इस सेंटेंस का मतलब क्या है, what is the meaning of this sentence? Let us first understand the meaning of this sentence. The presence of new players, जो बास्केटबॉल टीम है उसमें नए प्लेयर्स की जो प्रेजेंस है उससे क्या होगा। अब आपको इज जो है, इज के बाद क्या आएगा ये आपको पता होना चाहिए। जैसे यदि मैं यदि मैं बोलूं कि ही इज राम, ठीक है, पहले मैं लिखूं ही, फिर लिखूं इज और उसके बाद लिखूं राम, ही इज राम। तो इसमें इज के बाद जो आपका जो जो पार्ट ऑफ स्पीच आया है वो क्या है, वो नाउन है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको इज के बाद क्या चाहिए, यहाँ पर आपको नाउन चाहिए। अब आपको इसमें से ऐसा वर्ड चाहिए जो आ, सही तरीके से ग्रामेटिकली भी सही हो और नाउन हो। अब यहाँ पर देखिए अट्रैक्शन नाउन है और इसमें भी अट्रैक्शन नाउन है, लेकिन इसमें क्या लिखा है, विद एड अट्रैक्शन, इसका कोई सेंस नहीं निकला, ठीक है। लेकिन आप यहाँ पर देखिए एन एडेड अट्रैक्शन, जैसे हम बोलते हैं एडेड एडवांटेज, ठीक है। तो अट्रैक्शन क्या है, यहाँ पर नाउन है, और नाउन को क्वालिफाई करने के लिए यहाँ पर एक एडजेक्टिव दिया हो गया है एडेड। एडेड अट्रैक्शन का मतलब क्या है, एडेड अट्रैक्शन मतलब पहले से ही अट्रैक्शन है लेकिन एक और अट्रैक्शन उसमें जुड़ गया है। वो अट्रैक्शन कैसे जुड़ा है, क्योंकि उसमें नए प्लेयर आ गए हैं बास्केटबॉल टीम में, तो इसलिए इसको हम बोल रहे हैं एडेड अट्रैक्शन, ओके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्योंकि एडेड में वोवेल साउंड है, इसलिए वोवेल साउंड से पहले आप क्या लगाएंगे, एन लगाएंगे। तो ये भी आपका सही है, एडेड भी सही है और अट्रैक्शन भी सही है।
So grammatically speaking an added attraction will be the correct answer here. Okay, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? सी यहाँ पर आपका आंसर होगा। The presence of new players in the basketball team is an added attraction for the audience. मतलब बास्केटबॉल टीम में नए प्लेयर्स की जो प्रेजेंस है वो क्या है, वो ऑडियंस के लिए क्या है? वो ऑडियंस के लिए एक एडेड अट्रैक्शन है, एक बड़ा अट्रैक्शन है, ठीक है, एक और अट्रैक्शन है। So that is how you can understand these kind of sentences. I hope you understand this sentence. Now let us move ahead and, uh, see the second sentence, the dire need of amusement. आप यहाँ पर देखिए ध्यान से, the dire need of amusement to escaping boredom made him cultivate various hobbies. देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, first of all you have to understand the correct meaning of the sentence. Okay, तभी आप उसको अच्छे तरीके से कर पाएंगे। आ, यहाँ पर देखिए डायर नीड का मतलब होता है एक बहुत ही एक्यूट नीड और you can say high need. तो चूंकि अम्यूजमेंट की वहां पर एक नीड बन रही थी और इसलिए इस अम्यूजमेंट की नीड ने क्या किया, made him cultivate various hobbies. इस अम्यूजमेंट की नीड की वजह से, इस, आ, मनोरंजन की नीड की वजह से उसको क्या करना पड़ा, उसको वेरियस हॉबीज, कई सारी हॉबीज को उसको फॉलो करना पड़ा। The dire need for amusement, और ये जो, अ, ये जो अम्यूजमेंट, अ, अ, ये जो मनोरंजन था, इसकी जो आवश्यकता थी, ठीक है, इसका पर्पस क्या था? तो इसका पर्पस था टू एस्केप बोर्डम, बोर्डम को हटाना, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि इसके बाद अम्यूजमेंट के बाद यहाँ पर हमको एक पर्पस चाहिए कि ये जो काम हो रहा है इसका पर्पस क्या है। The dire need of amusement, इसका पर्पस क्या है? इसका पर्पस है बोर्डम को हटाना, जो बोरिंग फीलिंग है उसको हटाना। तो पर्पस को इंडिकेट करने के लिए हम क्या लगाते हैं, टू प्लस बी वन हम लगाते हैं। तो यहां पर हम टू एस्केपिंग बोर्डम के स्थान पर बोलेंगे टू एस्केप बोर्डम, ठीक है। I hope you understand this sentence. Now let us see the next sentence. Now let us go through this sentence. We were credibly informed that the con-, con man, uh, con man has given himself to the police. इसमें क्या बात हो रही है? इसमें ये बात हो रही है कि हम लोगों को इन्फॉर्म कर दिया गया था, क्रेडिबली इन्फॉर्म कर दिया गया था कि कॉनमैन जो है, what is conman? Conman is a person who cheat on others. Okay, उसको हम बोलते हैं कॉनमैन। तो वी वर क्रेडिबली इन्फॉर्म्ड, हम, हम लोगों को इन्फॉर्म कर दिया गया था विश्वस्त सूत्रों से, from the reliable sources we were credibly informed that the conman has. अब पुलिस को हम क्या करते हैं, पुलिस को जो कॉनमैन होगा वो क्या करेगा, पुलिस के सामने सरेंडर करेगा। तो यहां पर you need a word और phrase that is equivalent to surrendering, because criminals और conman they surrender before the police. Okay, तो यहां पर आपको क्या चाहिए, यहां पर आपको सरेंडर का इक्विवेलेंट वर्ड चाहिए।
और सरेंडर का इक्विवेलेंट जो फ्रेज होता है वो क्या होता है? वो गिव इन होता है। गिव अप माने क्विट होता है, गिव इन मीन सरेंडर होता है। तो इसीलिए यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? Give in himself in. Give in हम इसलिए बोल रहे हैं यहाँ पर क्योंकि हैज के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो इसलिए बी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। इस तरीके से इन सेंटेंसेस को करना है। Let us see the next sentence. We tempted Karen with many promises. अब देखिए, आपको सेंटेंस का मतलब निकालना अच्छे तरीके से आना चाहिए। वी मतलब यहाँ पर एक सब्जेक्ट है, टेम्प्टेड यहाँ पर एक वर्ब है, करेन मतलब यहाँ पर एक दूसरा ऑब्जेक्ट है। वी टेम्प्टेड करेन मतलब हमने करण को टेम्प्ट करने की कोशिश की, हमने करण को ललचाने की कोशिश की, अट्रैक्ट करने की कोशिश की, किस चीज के साथ? विद मैनी प्रोमिसेस। बहुत सारे वादे हमने उसके किए और उस वादों के थ्रू हमने उसको अट्रैक्ट करने की कोशिश की, but nothing would work her up. इस सेंटेंस का मतलब क्या निकल रहा है? इस सेंटेंस का मतलब ये निकल रहा है कि लेकिन कोई भी चीज उस पर काम नहीं कर रही थी। ठीक है, तो अब यहां पर देखिए थोड़ी सी ग्रामर काम में आएगी आपकी। ये जो वुड है ये है मॉडल वर्ब, ठीक है, मॉडल वर्ब है ये, जैसे कैन हुआ, कुड हुआ, मे हुआ, माइट हुआ। इसके साथ हम क्या लगाते हैं? इसके साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं और वो फर्स्ट फॉर्म जो होती है उसमें एस नहीं लगता। जैसे यदि आप यहाँ पर बोलें कि I can do it, I can do it, और आप बोले ही कैन डू इट, तो दोनों ही सिचुएशंस में आपने एस नहीं लगाया डू में। तो मॉडल्स के साथ हम एस नहीं लगाते और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हम यूज करते हैं। अब देखिए इसमें I N G है, इसमें एस है, इसमें एस है, तो ये तीनों तो शुरू में ही आपने एलिमिनेट कर दिए और आपके पास कौन सा ऑप्शन बचा? आपके पास बचा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि वुड के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, इसलिए वर्क ऑन हर यहां पर ग्रामेटिकली भी सही है, मीनिंग वाइज भी सही है। So obviously your answer here is D, work on her. ठीक है, हमने करण को प्रॉमिसेस के साथ टेम्प्ट करने की कोशिश की, we try to attract him और her with many promises, but nothing seem to work on her, लेकिन ऐसा लगा कि उस पर कोई भी चीज काम नहीं कर रही है। So that is what the sentence want to say, and here your correct answer is D. Now let us see this sentence, the soil of India saw growth. देखिए यदि आप थोड़ा सा पढ़ते हैं तो ग्रोथ में, ग्रोथ एक क्या है? नाउन है। द सॉइल ऑफ इंडिया, धरती, सॉरी भारत की मिट्टी ने देखा, भारत की मिट्टी ने देखा, सॉ मतलब देखा, तो क्या चीज देखी, यानी यहां पर आपको नाउन फॉर्म चाहिए। देखिए मैं कितना एनालिटिकल वे में आपको समझा रहा हूं कि भारत की मिट्टी ने देखा, ठीक है। अब देखा के आगे यहां पर आपको क्या चाहिए, यहां पर आप वर्ब नहीं लगा सकते, यहाँ पर आपको नाउन चाहिए। जैसे यदि मैं बोलूं कि मैंने कुछ देखा, तो ये कुछ क्या है? कुछ जो होगा वो अल्टीमेटली नाउन ही तो होगा। तो इसलिए यहाँ पर आपको क्या चाहिए? नाउन चाहिए। और नाउन फॉर्म क्या है? ग्रोथ का नाउन फॉर्म क्या है? ग्रोथ है, उसमें एस नहीं लगेगा। एस तो हम तब लगाएंगे जब, जब उसका एस हम किस में लगाते हैं? वर्ब में लगाते हैं हम एस, ठीक है। और इसका प्लूरल फॉर्म नहीं बनेगा, ग्रोथ में हम एस नहीं लगाते। तो इसलिए अब देखिए ये सेंटेंस पास्ट में क्यों आएगा, क्योंकि यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम हड़प्पन सिविलाइजेशन की बात कर रहे हैं, एंड हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है वो पास्ट है। तो इसलिए यहाँ पर आपका आंसर होगा सॉ द ग्रोथ। ग्रोथ में हम एस नहीं लगाएंगे, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा B, the soil of India saw the growth of one of the oldest culture in the world, that is Harappan civilization. तो saw the growth will be the correct answer here. Let us see the next question. A renowned organization has recent appointed a highly acclaimed scientist to head new research and development assistant. मतलब इस सेंटेंस का मतलब पहले मैं बताता हूं। एक रिनाउंड ऑर्गेनाइजेशन ने एक व्यक्ति को अपॉइंट किया है। वो व्यक्ति कैसा है? हाईली एक्लेम्ड है, हाईली डिस्टिंग्विश्ड है, वो साइंटिस्ट है। और वो साइंटिस्ट क्या करेगा? वो हेड करेगा, मतलब उसको, उसके सबके ऊपर वो बॉस रहेगा। New research and development assistant, जो, जो आर एन डी के जो असिस्टेंट होंगे उनको वो हेड करेगा, उनको वो गाइड या लीड करेगा। तो चूंकि अपॉइंटेड क्या है, अपॉइंट एक वर्ब है, और वर्ब से पहले हम क्या लगाते हैं? वर्ब से पहले हम उस वर्ब को मॉडिफाई करने के लिए एडवर्ब लगाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर हम बोलेंगे recently appointed, not recent appointed. अब देखिए यहाँ पर यदि अपॉइंटमेंट होता तो रीसेंट अपॉइंटमेंट सही हो जाता, क्योंकि अपॉइंटमेंट क्या है, एक नाउन है, और नाउन को हम क्वालिफाई करते हैं या मॉडिफाई करते हैं एडजेक्टिव से। तो रीसेंट क्या है, एक एडजेक्टिव है, लेकिन यहाँ पर अपॉइंटेड क्या है, अपॉइंटेड एक वर्ब है। तो अपॉइंटेड के साथ हम क्या लगाएंगे, रिसेंटली लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा रिसेंटली अपॉइंटेड। तो इसीलिए इस तरह के सेंटेंसेस में हालांकि डायरेक्टली ग्रामर का रोल नहीं है, लेकिन ग्रामर के आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। तो उसीलिए इस कोर्स में हम आपको ग्रामर भी प्रोवाइड करवाते हैं। पूरा ग्रामर का एक अलग से फोल्डर है, उसको आप देखिए और ग्रामर के बेसिक्स आप सही करिए, आपको डेफिनेटली इससे हेल्प मिलेगी। और अब हम देखते हैं नया सेंटेंस। अब देखिए यहाँ पर भी हम उसी को, अ, सेंटेंसेस को उसी तरीके से समझेंगे। The serene lush green slope of the hill station, जो हिल स्टेशन है उसका जो, उसका जो उतार है, उसकी जो <clears throat> एक, एक होती है चढ़ाई, जैसे, अ, हिल्स पर चढ़ाई होती है, और एक होता है slope. This is slope, okay, this is climb and this is slope.
तो यहाँ पर हम what we are trying to say, we are saying the serene, serene मतलब शांत, लश मतलब एबंडेंट, ग्रीन मतलब हरा, स्लोप मतलब उतार, ठीक है। The serene lush green slope of the hill station, इसमें एक हिल स्टेशन की, एक हिल स्टेशन का फैक्ट हम बता रहे हैं कि वो जो हिल स्टेशन है वो सीरीन है, पीसफुल है, लश है, ग्रीन है, और उसका जो एक स्लोप है वो एक आइडियल वेन्यू है मेडिकेशन कैंप के लिए। तो इसमें हम एक ऐसी घटना नहीं बता रहे जो कि पास्ट में हुई और ख़त्म हो गई। इसमें हम एक यूनिवर्सल ट्रुथ बता रहे हैं, हम इसमें एक फैक्ट बता रहे हैं जो कि हमेशा होता है, ठीक है। जैसे सपोज, सपोज कोई भी एक हिल स्टेशन लीजिए, मसूरी या नैनीताल या शिमला, तो यदि आप बोलते हैं कि शिमला में ऐसा होता है या नैनीताल में ऐसा होता है, मसूरी में ऐसा होता है, so you are trying to say the fact और you are trying to say the universal truth which is always true, ठीक है। इस चीज़ को आपको समझना है। अब यहाँ पर आप देखिए क्या बोल रहे हैं, the serene lush green slope of the hill station, मतलब जो हिल स्टेशन का जो लश ग्रीन स्लोप है, और स्लोप कैसा हुआ, स्लोप क्या है, स्लोप एक सिंगुलर नाउन है, तो इसलिए यहाँ पर आप क्या लगाएंगे, यहाँ पर आप मेक की जगह मेक्स लगाएंगे, क्योंकि स्लोप के लिए ही हम बोल रहे हैं कि वो जो स्लोप है वो उसको एक आइडियल वेन्यू बना देता है मेडिटेशन कैंप के लिए। तो यहाँ पर आप बोलेंगे the serene lush green slope of the hill station makes it an ideal venue for the meditation camp. तो आपको समझ में आया कि नहीं ये सेंटेंस? मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश की है। मेक में हम एस इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि ये स्लोप के साथ जुड़ा हुआ है, स्लोप सिंगुलर है तो इसलिए हम इसमें एस लगा रहे हैं। और हम मेक्स क्यों बोल रहे हैं, हम इसको मेड या मेकिंग क्यों नहीं बोल रहे? मेक, मेड या मेकिंग इसलिए नहीं बोल रहे क्योंकि ये एक फैक्ट है, ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है जो हमेशा होता है। तो जो यूनिवर्सल फैक्ट्स होते हैं, जो यूनिवर्सल ट्रुथ होते हैं, उसको हम किस में लिखते हैं, उसको हम प्रेजेंट सिंपल टेंस में लिखते हैं। तो इसीलिए इसमें हमने यहाँ पर एस लगाया है, और इट इसलिए लगाया है क्योंकि स्लोप जो है वो एक नॉन लिविंग थिंग है, ठीक है, वो किसी व्यक्ति का नाम नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पर इट लगाया है। आइडियल से पहले यहाँ पर एन लगाया है क्योंकि इसमें वोवेल साउंड है। So considering all these conclusions, the correct choice will be C, that is makes it an ideal venue for medication camp. So it's a beautiful sentence, बहुत ही टिपिकल बैंक, बैंक PO का ये सेंटेंस है, और इस तरह के सेंटेंसेस आपको SBI clerk प्री और मेंस में निश्चित रूप से आपसे पूछे जा सकते हैं। PO और इंश्योरेंस एग्जाम के लिए तो ये सेंटेंसेस है ही, लेकिन क्लरिकल एग्जाम में भी ये सेंटेंस पूछे जा सकते हैं, इस तरह के सेंटेंसेस। अब हम देखते हैं आगे, taking good care of yourself is paramount for succession of your goal. अब देखिए, यदि आपने थोड़ी सी थोड़ी सी ग्रामर पढ़ी है तो मैं जैसा कि बताता हूँ अपने स्टूडेंट्स को कि word word plus preposition combination बताता हूँ कि किस वर्ड के साथ कौन सा प्रपोजिशन आएगा।
इनको हम बोलते हैं डब्ल्यू पी कॉम्बिनेशन। ठीक है, वर्ड के साथ, पर्टिकुलर वर्ड के साथ पर्टिकुलर प्रपोजिशंस आते हैं, पर्टिकुलर वर्ड के साथ पर्टिकुलर प्रपोजिशंस का हम प्रयोग करते हैं। पैरामाउंट जो वर्ड है उसका मतलब है कि बहुत ज़्यादा स्पेशल है कोई चीज़, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कोई चीज़। Taking good care of yourself is paramount for success of your goal. <coughs> यहाँ पर हम ये बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि अपने आप की, अपने आप की केयर करना, taking good care of yourself, ठीक है, अपने आप की केयर करना जो है वो पैरामाउंट है किसके लिए? आपके गोल्स के सक्सेस के लिए। तो पैरामाउंट जो वर्ड है that is always followed by to, ठीक है, तो पैरामाउंट के बाद यहां पर आप टू लगाएंगे, पैरामाउंट टू, और ये पैरामाउंट है लेकिन किसके लिए है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट तो है लेकिन किसके लिए है, इसलिए इस, यहां पर आपको क्या चाहिए, यहां पर आपको नाउन चाहिए। देखिए इस तरीके से आपको एनालाइज करना है, आपको पता होना चाहिए, एक तो ये पता होना चाहिए किस वर्ड के साथ कौन सा प्रपोजिशन आता है, फ्रेजल वर्ब आपको पता होना चाहिए, और आपको ये पता होना चाहिए कॉमन सेंस अप्लाई करके कि इस वर्ड के साथ यहाँ पर आपको चाहिए क्या, यहाँ पर आपको नाउन चाहिए, वर्ब चाहिए, पार्टिसिपल चाहिए, जेरंड चाहिए, क्या चाहिए यहाँ पर आपको। ठीक है, जैसे जैसे यदि मैं बोलूँ कि मेरी सक्सेस के लिए ज़रूरी है, तो क्या ज़रूरी है, वो जो क्या होगा वो नाउन ही तो होगा। मेरी सक्सेस के लिए हार्डवर्क जरूरी है, तो हार्डवर्क क्या हुआ, नाउन ही तो हुआ। तो इसीलिए यहां पर आपको नाउन फॉर्म चाहिए, और पैरामाउंट के बाद चूंकि टू आता है तो इसलिए यहां पर टू भी चाहिए और नाउन चाहिए। और टू और नाउन किसमें है, देखिए इसमें है नाउन, इसमें टू भी है और नाउन भी है, सक्सेस। इसमें देखिए क्या है, सक्सीड है, इसमें सक्सीड क्या है, वर्ब है, और आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए नाउन। तो इसलिए यहां पर ये वाला जो ऑप्शन है <coughs> बी जो ऑप्शन है, ये यहां पर सही आपका आंसर हो जाएगा। अब हम देखते हैं next question. The tambourine to gain popularity in the mid eighteen the century in western Europe as an orchestral instrument. यहां पर हम क्या बोल रहे हैं, यहां पर एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की बात हो रही है जिसका नाम टेम्बूरिन है, और यहां पर चूंकि हम पास्ट की बात कर रहे हैं, मिड एटीन सेंचुरी में की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं द टेम्बूरिन। देखिए नाउन के बाद हम टू लगा के वर्ब नहीं लगाते, ठीक है, ऐसा नहीं होता नॉर्मली। और जब हम टू के साथ किसी चीज़ को जोड़ते हैं तो दो वर्बों को हम जोड़ सकते हैं, दो वर्ब्स को हम जोड़ सकते हैं। जैसे जैसे आप बोले कि I want, ठीक है, आई वॉन्ट टू गो, तो आपने टू से क्या जोड़ा, टू से गो को जोड़ा और वांट को जोड़ा, ठीक है। लेकिन यहां से, यहां पर टू के साथ क्या है, यहां पर गेन है और यहां पर ये नाउन है, ठीक है। तो इस तरीके से इसको हम नहीं जोड़ सकते। यहां पर टेम्बुरिन के बाद सीधा आपको वर्ब लगाना पड़ेगा यहाँ पर। और वर्ब कौन सी लगेगी? वर्ब लगेगी पास्ट टेंस की, क्योंकि ये पास्ट टेंस की बात हो रही है, एटीन सेंचुरी की बात हो रही है। तो इसलिए यहाँ पर आप बोल सकते हैं the tambourine gained popularity in the mid eighteen century, इस तरीके से आप इसको बोल सकते हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा डी। ठीक है, इस तरीके से सेंटेंस को करना है। ये सेंटेंस देखते हैं, Varun advise Aman that give up wrong pleasure is not self sacrifice but self culture. देखिए यहां पर भी वही सेम अप्रोच हम अप्लाई करेंगे। वरुण ने एडवाइस किया अमन को, वरुण ने एडवाइस किया अमन को, लेकिन वो एडवाइस क्या थी? ठीक है, अब देखिए फिर से क्या वर्ड आ रहा है यहां पर, और क्या का जो आंसर होता है वो हमेशा नाउन होता है। जैसे यदि मैं बोलूं कि आपको खाने में क्या अच्छा लगता है, what do you what do you like in eating या what do you like in breakfast, ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा वो नाउन होगा। आप बोलेंगे मुझे डोसा अच्छा लगता है, मुझे इडली अच्छी लगती है, तो what, W H A T, what जब भी मैं पूछूंगा आपसे तो इसका आंसर जो होगा वो नाउन में आएगा, वो नाउन की फॉर्म में आएगा। ठीक है, तो यहां पर आप देखिए कि वरुण एडवाइस अमन, वरुण ने अमन को एडवाइस दिया, लेकिन क्या एडवाइस दिया उसको, तो वो यहां पर आपको चाहिए। अब चूंकि क्या वर्ड आ रहा है यहां पर, तो इसलिए you need a noun form here. And what is noun? Noun form is the gerund form. जैसे जैसे यदि आप बोलें कि swimming is a great exercise, तो स्विमिंग में स्विमिंग क्या है, एक नाउन भी है और वर्ब भी है, तो नाउन और वर्ब का जो कॉम्बिनेशन होता है उसको हम बोलते हैं जेरंड। तो यहां पर आपको दैट के बाद क्या चाहिए, नाउन फॉर्म चाहिए। तो नाउन फॉर्म किस में आएगी, नाउन फॉर्म है इसमें गिविंग अप। मतलब वरुण ने अमन को एडवाइस किया कि गिविंग अप रॉन्ग प्लेजर, गलत प्लेजर को यदि आप छोड़ते हैं तो वो सेल्फ सेक्रीफाइस नहीं है, सेल्फ कल्चर है। ये एडवाइस दिया वरुण ने अमन को। तो यहां पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा डी, गिविंग अप। ठीक है, I hope this is clear and my explanation is clear to you. तो इसके रिगार्डिंग कोई भी आप और uh, मुझसे आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो मुझे आप मेल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कुछ वर्ड्स दे रहा हूँ आपको, और ये वर्ड्स इसमें इडियम्स भी हैं, इसमें फ्रेजल वर्ब्स भी हैं, इसमें वोकेबलरी भी है। और इसको आप पढ़ते हैं तो डेफिनेटली आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस आएगा। जैसे एक ये इडियम दिया है to have an axe to grind, एक क्राई वुल्फ दिया है, इसको आप रोक के आराम से आप पढ़ सकते हैं। ड्राइव होम का अर्थ होता है एम्फेसाइज करना, किसी चीज़ पर जोर डालना। हेड ओवर हील का क्या मतलब है, आप यहाँ पर इंग्लिश टू इंग्लिश आराम से आप पढ़ सकते हैं। ये देखिए, इसका पीडीएफ भी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। एट लार्ज का मतलब क्या है, एट लार्ज का मतलब होता है, दो मतलब होते हैं इसके। एक मतलब होता है इसका भाग जाना, फरार जो व्यक्ति होता है उसको हम एट लार्ज बोलते हैं। एट लार्ज का मतलब इन जनरल भी होता है।
तो यहाँ पर इनको आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, और आपको थोड़ी सी मेहनत करनी होगी तभी आप बैंकिंग एग्जाम में निकल पाएंगे। आपको मन लगा के पढ़ना होगा और रेगुलर बेसिस पर मैं आपको वीडियोस और पीडीएफ और सारा स्टडी मटेरियल दूंगा, लेकिन practice is the key, you have to practice, practice and practice, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये सारे वर्ड्स मैंने दिए हैं आपको कि बियॉन्ड ह्यूमन बीइंग, इसको हम क्या बोलेंगे, that is called supernatural, ठीक है। और बिलीफ्स इन मैनी गॉड, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे पॉलीथीज्म। टू ऑब्जर्व समथिंग, इसको हम बोलेंगे मॉनिटर। तो इस तरीके से यहाँ पर काफ़ी सारे वर्ड्स मैंने दिए हैं। फॉरगो का क्या अर्थ है, रेलिंक्विश यानी छोड़ना, चेज का अर्थ है परस्यू, डोलफुल का अर्थ है अनहैप्पी। ये सारे हाईली इंपॉर्टेंट वर्ड हैं सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए। तो यहाँ पर मैंने ये वर्ड्स भी स्टूडेंट्स की आ, मदद के लिए दिए हैं। ये स्पेलिंग के बैंकिंग clerk एग्जाम के लिए स्पेलिंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है ये सारे जो वर्ड मैंने दिए हैं ये, ठीक है। तो ये सेंटेंस आपसे, ये वर्ड आपसे पूछे जा सकते हैं। प्रिविलेज की क्या स्पेलिंग है, असैसिनेशन, ये आप पढ़ सकते हैं आराम से, ठीक है। यहाँ पर मैंने चैफ, ये बहुत आता है बैंकिंग एग्जाम में, इसका क्या मतलब है, इसका अर्थ है एनॉय। तो ये सारे इंपॉर्टेंट वर्ड भी मैंने इसमें आपको दिए हैं। तो इस वीडियो के रिगार्डिंग आपका कोई भी फीडबैक है, आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, ये मेरा कॉलिंग का भी नंबर है और ये मेरा ईमेल आईडी है, इसके थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Till then bye and have an awesome day. Thank you.